आज तीसरा दिन है जोधपुर में हिंसा का और तीन दिन से कर्फ्यू लगा हुआ है और पूरी तरीके से जोधपुर में नेटबंदी है। किस तरीके के हालात हैं ये जानेंगे केंद्रीय मंत्री Gajendra Singh Shekhawat जी से। आपने भी दौरा किया है और आपकी तरफ से एक जो है बड़ा ये विरोध किया जा रहा है राज्य सरकार की तरफ से, और आप इसको हिंसा मानते हैं या सांप्रदायिक दंगा?
देखिए, परसों रात को जो कुछ घटना हुई, दो समुदाय के लोग आमने सामने हुए, सांप्रदायिक तनाव हुआ, निश्चित रूप से दुर्भाग्यपूर्ण भी था। लेकिन जिस तरह से एक स्वतंत्रता सेनानी का अपमान किया गया, स्वतंत्रता सेनानी होने के साथ साथ में जोधपुर के एक समाज विशेष, जाति विशेष नहीं, जोधपुर के लोगों के लिए स्वर्गीय बालमुकुंद बिस्सा का बहुत बड़ा स्थान है। उनकी मूर्ति पर जिस तरह से काला कपड़ा बांधा गया, टेप चिपकाई गई, जिस तरह से उसके ऊपर एक मजहब विशेष का झंडा लगाने के लिए मूर्ति का अपमान किया गया और उसको जब रोकने के लिए लोगों ने आग्रह किया, तब उनके साथ में झगड़ा, फसाद, मारपीट की गई, उससे शुरुआत हुई। और उस शुरुआत के बाद में जो तनाव हुआ, सब लोगों ने साथ बैठकर तनाव समाप्त हो, जोधपुर की परंपरा, रीति नीति कायम रहे, इसके लिए सभी वरिष्ठ लोगों ने बैठ करके वहाँ समझाइश करके व्यवस्था जो है समाप्ति की। लेकिन पुलिस प्रशासन उसके बाद में फेल हुआ। अगले दिन की जो घटनाएं हुई वो शुद्ध रूप से बलवा था, उत्पात था, उपद्रव था, क्योंकि वहाँ कोई दूसरा पक्ष नहीं था, इसलिए दंगा तो नहीं कहा जा सकता। हालांकि मुख्यमंत्री जी ने भी कहा है कि वो दंगा नहीं है, लेकिन उनके दंगे की परिभाषा है कि जब कुछ लोग मरें तब दंगा होगा। वो न करौली को दंगा मानते हैं जहाँ हजार सैकड़ों दुकानें जल गई, सैकड़ों मोटरसाइकिलें फूंक दी गई, जो है कई कारों को आग लगा दी गई, तोड़फोड़ हुई, सैकड़ों पुलिसकर्मी चोटिल हुए, लोगों को चोट पहुंची, आ, कई लोग अस्पताल में भर्ती रहे, लेकिन वो उनकी निगाह में दंगा नहीं था, क्योंकि दंगा तब होगा जब मरेंगे। मुख्यमंत्री जी, दंगों का इंतजार इंतजार मत करिए, लोगों को मौत के मुंह में मत धकेलिए, प्रभावी कार्रवाई करिए ताकि राजस्थान में इस तरह की परंपराएं न बने। अपनी राजनीतिक महत्वाकांक्षाओं की पूर्ति करने के लिए राजस्थान को आग में धकेलने के लिए तुष्टिकरण की समिधा डालने का प्रयास न करें, वरना इसका परिणाम और अंजाम आने वाले समय तक बहुत बुरा होने वाला है।
कल राजेंद्र यादव जी ने कहा है कि, कि ये उनके सिस्टम का फेलियर नहीं है। उन्होंने कहा कि जब पूछा गया उनसे इंटेलिजेंस का फेलियर है, उन्होंने नहीं माना इसको।
देखिए, जब मुख्यमंत्री कह रहे हैं ये दंगा ही नहीं है, तब निश्चित रूप से जिसका आला कमान दंगा मानने से स्वीकार कर रहा है, तो ये जो बेचारे छुटभैया नेता हैं इनको तो मानना ही पड़ेगा, इनको यही कहना पड़ेगा। जब मुख्यमंत्री से पांच चैनल्स ने पूछा कि या आप इसमें अपना फेलियर मानते हैं कि नहीं मानते हैं, तो वो कहते हैं प्रधानमंत्री शांति की अपील नहीं कर रहे हैं एक महीने से। जो आपको करना चाहिए था, कम से कम आप तो अपने धर्म को निभाओ। इसलिए जो है राजेंद्र यादव जी के के कहे पर मुझे टिप्पणी नहीं करनी चाहिए, लेकिन मैं मानता हूं कि उसकी राजनीतिक मजबूरी है, उनकी मजबूरी है कि वो उनको यही कहना पड़ेगा।
एक आखिरी सवाल है, सौ से ज़्यादा गिरफ्तारियां हो चुकी है, क्या मानना है आपका कि जो अभी गिरफ्तार हुए क्या इनसे कुछ निकलेगा?
इस गिरफ्तारी में भी तुष्टिकरण की बू आती है।
जो विक्टिम्स थे, जिनके जिन्होंने अत्याचार सहा, उनको चुन चुन करके सुबह चार बजे घर से ला करके गिरफ्तार किया जा रहा है। मैंने तो सूची नहीं देखी देखी है, मुझे प्रोवाइड नहीं की गई है, लेकिन जितना मुझे इस समाचार मिला है, नेट बंद होने के कारण से, कर्फ्यू के कारण से वो कम्युनिकेशन नहीं है, लेकिन जितना मुझे समाचार मिला है मैं कह सकता हूं कि इसमें भी तुष्टिकरण और इलेक्टिव तरह से लोगों को जो है गिरफ्तार किया जा रहा है, जो समस्या का कभी समाधान नहीं हो सकता।